हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं वन पाउंड chocolate cake, जिसको मैंने कढ़ाई में बेक कर लिया है। और इसे बेक करने के लिए मैंने डेढ़ सौ ग्राम premix लिया था, उसमें एक चम्मच cocoa powder, एक चम्मच coffee पाउडर और आधा कप दूध लेकर के एक घोल तैयार करके अपने बैटर को रेडी कर लिया sunflower oil के साथ। और इसके बाद मैंने इसे कढ़ाई में बेक किया था, थर्टी मिनट में ये बेक हो गया। एक घंटे मैंने इसे ठंडा किया, अभी भी थोड़ा सा गर्म है। इसके लिए मैं फ्रिज का पानी इसमें यूज़ कर रही हूँ ताकि हमारी क्रीम मेल्ट ना हो। क्रीम मैंने 200 ग्राम लिया है और इसकी मैं सिर्फ दो लेयर में कट लगा रही हूँ क्योंकि हमारा स्पॉन्ज काफ़ी वज़न हो चुका है और हमें एक पाउंड में ही इसे तैयार करना है। इसके बाद मैंने यहाँ लिया है chocolate syrup, एक चम्मच के करीब मैंने chocolate syrup अप्लाई कर लिया। इसके बाद इसमें जाएगा ढेरों chocolate chips. तो जैसे ही आपके पास बजट वाली ऑर्डर आती है आप उसी अकॉर्डिंग अपने cake को रेडी करें, लेकिन क्वालिटी हमेशा मेंटेन करें। मैंने टॉप वाले लेयर को पलट करके ले लिया है और जो गैप दिख रही है इसमें क्रीम को फिल कर लेना है। दोस्तों, अगर आपके पास टाइम हो तो थोड़ी देर के लिए क्रम कोटिंग के बाद ज़रूर फ्रीज करें, कम से कम आधे घंटे के लिए अपने cake को, क्योंकि जब कभी इमरजेंसी में ऑर्डर आता है तो हमें एकदम परफेक्ट टाइमली बना करके देना पड़ता है। अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो हमारे हाथ से ऑर्डर निकल जाता है। तो इन सारी बातों का ध्यान रखते हुए अपने cake को रेडी करें और इसकी प्राइस के अकॉर्डिंग ही इसे तैयार करें ताकि आपको भी नुकसान ना हो और क्लाइंट भी खुश रहे। तो इस तरह से मैं यहाँ आपको शो कर रही हूँ। देखिए, मैंने वेइंग मशीन रखी है, बार-बार मैं इसकी मेज़रमेंट कर रही हूँ और लगभग ये एक पाउंड से थोड़ा सा ज़्यादा तैयार हो गया। तो थोड़ा बहुत हमें देना पड़ता है। और आज मैं इसकी एक अलग टाइप की डेकोरेशन करके आपको दिखाऊंगी जो एकदम से इजी है। और इसके लिए मैंने 195 नंबर nozzle लिया है। यहाँ इसकी कॉम्बिंग कर लूँगी सिंपली। आप चाहें तो सिलिकॉन ब्रश से भी इसकी टेक्सचर इफेक्ट दे सकते हैं। मुझे बड़ा इजी लगता है, इसलिए मैं हमेशा इमरजेंसी ऑर्डर वाली cake को इसी तरह से तैयार कर देती हूँ, खासकर तब जब cake कस्टमाइज़ नहीं होता, यानी कोई फरमाइशें नहीं होती है आपके क्लाइंट से। तो इस तरह हम अपने cake को बहुत जल्दी तैयार कर लेते हैं और बहुत सिंपल और बहुत इजी डिज़ाइन है जिसे कोई भी घर बैठे आराम से बना सकता है। और आज इसकी प्राइस दोस्तों मैंने सिर्फ 300 रखी है, इसलिए मैंने इसमें चॉकलेट गनाश नहीं बनाया, नहीं दिया, क्योंकि हम Homebaker को ज़्यादा बचता नहीं है, बचत बहुत कम होती है, लेकिन काम भी करना है क्योंकि वीडियो अपलोड के लिए हमें cake तो चाहिए और cake के लिए ऑर्डर चाहिए, क्योंकि रोज़ हम घर में cake बना करके नहीं खा सकते हैं। तो इस तरह से दो दिनों तक तो मेरे पास कोई ऑर्डर नहीं थी तो आज ऑर्डर आई सुबह सुबह, मैंने इसे दो घंटे में रेडी करके उन्हें डिलीवर कर दिया। तो कैसी लगी दोस्तों आज की ये इजी और सिंपल सी birthday cake design और चॉकलेट डिज़ाइन, मुझे ज़रूर कमेंट करें। इसी तरह की मैं सिंपल cake decoration आइडिया लेकर के आपके सामने हाजिर होती रहूँगी। और यहाँ मैंने sprinkle जो अप्लाई की है वो एडिबल है, जो आसानी से आपको बेकरी शॉप में मिल जाएगी। तो बने रहिए मेरे चैनल में, मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई थीम cake के साथ, एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।